आज हम स्टांडर्ड टैन संस्कृत में गुन्वती कन्या की एक्सरसाइज देखेंगे पहले हम पाठ यानि स्टोरी और ग्रोसरी ये दो हमने देखे थे आज हम एक्सरसाइज के बारे में बात करेंगे तो प्रस्ण एक है अधो लिखीते ब्यह विकले ब्यह समुचितम उत्तरम चुनोता फर्ष्ट है पहला कर्स्मिन वर्षे प्रविष्ट सक्ति कुमारह चिन्तामा पन्नह फर्ष्ट विकल्प है द्वा विन्सती तमें B. विन्सती तमें C. एक विन्सती तमें D. चतुर विन्सती तमें यानि 20, 22, एक विन्सती तमें तो कुन सा आंसर आएगा? यहापे आंसर आएगा A. द्वा विन्सती तमें दूसरा कुईकल्प श्रेष्ट पुत्रह किमर्थम देशम अब्रमत तो एन जाब उसका जाब क्या आएगा? ओप्शन है A. दनर्जर नार्थम B. विद्या ग्रहनाय C. दार ग्रहनाय D. दन ग्रहनाय तो उसका आंसर आएगा C. दार ग्रहनाय वो कण्या के लिए जाता है ना? दार ग्रहनाय त्रिसरा विकल्प बुद्धिमती कण्या सालीन कुत्र तप्तवती A. अग्नो B. आतपे C. चत्वरे D. समानाय अंसर आएगा B. आतपे चोथा विकल्प त्रुसान विक्रिया दात्रेकिम आनितवती A. दृतम B. कास्थानी C. जलम D. साकम अंसर आएगा B. कास्थानी पास्था विकल्प पास्था विकल्प कण्या धत्र मुखे न अति थी प्रथम कीम निवेदितवती Option है A. प्रतिक्षा कारनाय B. आशन ग्रहनाय C. भोजनाय D. स्नानाय अंसर क्या आएगा B. स्नानाय आगे बढ़ते हैं हम विकल्प 6 देखते हैं हम इंदनानी जलेन समय इत्वा कन्याकिम प्राप्तवती फिर से इंदनानी जलेन समय इत्वा कन्याकिम प्राप्तवती Option A. कृष्णारंगान B. कास्थानी C. जलम D. साकम क्या आंसर आएगा A. कृष्णांगारान उसका आंसर होगा सात्वा विकल्प बोजन आंते कन्याया कस्य व्यवस्था क्रुता बोजन आंते कन्याया कस्य व्यवस्था क्रुता Option A. सायनस्य B. ताम्बुलस्य C. तरकस्य D. मिष्ठानस्य आंसर आएगा B. ताम्बुलस्य Option A. स्वाक्रियायन बुद्धि बलेन B. कृतेन इंदनेन C. प्रस्था परिमितेन ज्यानियन D. स्वाक्येन दनेन Option क्या आएगा C. प्रस्था परिमितेन ज्यानियन हब हम आगे बरते हैं क्वेश्चन टू वो क्या है प्रस्था बे एक वाक्यन संस्कृत भहसायाम उत्तरम लिखत Option B. प्रस्था बे एक वाक्येन संस्कृत भहसायाम उत्तरम लिखत यानि संस्कृत भहसा में उत्तर लिखने है पहला क्वेश्चन श्रेष्टी पुत्रसे नाम कीम आसित उसका अंसर होगा श्रेष्टी पुत्रसे नाम सक्ति कुमार आसित दूसरा क्वेश्चन देशान ब्रह्मन सक्ति कुमार है एक दा कुत्रसमागत देशान ब्रह्मन सक्ति कुमार है एक दा कुत्रसमागत तो उसका अंसर होगा देशान ब्रह्मन सक्ति कुमार है एक दा कावेरी तीरपत ने समागत है ये उसका अंसर होगा अब तीसरा क्वेश्चन देखते हैं शक्ति कुमारह वीरल भूस नाम कुमारी कुत्र अपस्यत उसका अंसर होगा सक्ति कुमारह वीरल भूस नाम कुमारी कुपे अपस्यत च्वाथा क्वेश्चन कन्या तांडुलान लगे नप्रक्षालितवति आंसर होगा सक्ति कन्या तांडुलान जले नप्रक्षालितवति पाच्वा क्वेश्चन अंसर होगा अति थे बोजर उचिनम विर्दिवती ये उसका अंसर होगा अब हम आगे बढ़ते हैं क्वेस्चन थ्री की तरफ जो है कुरुदंत आप लोग ने पढ़े होगे अब भ्यस किया होगा कुरुदंत का हम आगे बढ़ते हैं कुरुदंत की तो देखते हैं प्रविष्ठ हो तो उसका क्या होगा प्रविष्ठ आक रुस्टम याने कर्मनी बूत क्रुदंत होगा भुजे इतुम प्रिरक हित्वर्थक तुम्तम अव्ययम उक्तवा संबंधक बूत क्रुदंत आएगा आदाय संबंधक भूत कृधन्तम लब्द्वं अव्ययं शिक्स निवेदित वती उसका क्या आएगा तवत प्रत्यान्तम प्रेरग करतर भूत कृधन्त यह हमने कृधन्त के प्रकार देखे आपने पहले अव्यस किया होगा जो कोष्टक है कृधन का वो एक बार देख लेने तो आपको मालूम पर जाएगा कि केसा केसा उसमें क्या क्या आता है अब संदी संदी विच्चेदम कृधन यानि संदी का विच्चेद करना है पहला प्रविष्ठ प्लस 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 उसका क्या संदी होगी व्यंजनम प्लस च उसकी संदी आएगी तो यह कृदन संदी यह सब आपको याद रखनी है कि एक्जम में यह बहुत इंपोर्टन्ट है समास देखते हैं समास आपको पढ़ना भी बागी होगा लेकिन हम एक बाड इसमें देख लेते हैं जब आगे टाइम होगा तो हम समास के बारे में भी बात करेंगे समास प्रकारम लिखत तार विहिना नम उसका समस के हैं तुतिया तद पुरुष समास दुर्त सहितम तुतिया तद पुरुष समास पिनद्व साली बहुल विही समास वीरल भूसनाम बहुल विही समास साली प्रस्थेन सस्थी तत्पुरुष समास रुष्णारंगान यानि कर्मधारय समास गुन संपदा सस्थी तत्पुरुष समास श्वनगरम यानि सस्थी तत्पुरुष समास अथ्वातु कर्मधारय समा आ सकते हैं उसमें हम आगे बढ़ते हैं उदाहरन के अनुसार हमें ये सब सब्द रुपे उसका परिचे हमें देना है तो उदारन में क्या लिखा है कि वच्चनात यानि वच्चन वो कौनसी है नपुशकलिंग पंचमी एक वच्चन यानि वच्चनात का क्या हो गया वच्चन वो क्या है लिंग नपुशकलिंग है विबक्ति कौनसी यानि पंचमी विबक्ति एक वच्चन में कांची नगरे, उसका क्या सब्द होगा, कांची नगर, वो भी क्या है, नपुशकले, कोई स्थल, जगा, वो कौनसी होगी, नपुशकले, विभक्ति कौनसी, तो कि सब्टमी विभक्ति, वचन कौनसा, तो कि एक वचन, जीवन अस्य, यानि जीवन, मुर्शब्द जीवन, वह भी क्या होगा नपुस शकले। लेकिन विबक्ति कोंसी शषती विबक्ति है। वचन तो की एकवचन, जो मैंने डबल लैंड किये वह एकवचन है। इसलिए ऐसे लैंड लेकिन आपको लेखना है। बार्याम यानि बार्या स्ट्रिलिंग है यानि धृतिया विबक्ति जो विबक्ति का कोश्टक होगा ना सब्द रुख का विबक्ति का उसमें आपको देखना है तो आपको पता थे लिए का के स्ट्रिलिंग नपुसक्लिंग पूर्लिंग के जो सब्दा आते उसमें कौनसी विभक्ति लंगती है, वो भी एक वचन है, दार गरहन आया, यानि मूर दार गरहन, वो नपु शकलें, विभक्ति कौन सि चतुर्ष विभक्ति? वचन एक वचन समप्तव यानि समत्ति वो क्या कॉंसी लिंग होगा स्ट्रिलिंग विबग्ति सप्तमी वचन तोके एक वचन अनेन उसका में इदम वसर्वनाम पुर्लिंग विबग्ति तुर्थिया वचन तोके एक वचन जो अब सात्वा क्विश्चन है कोष्टक गतानी पदानी प्रपुजियम संस्कृत वच्चान वाक्यानी रचायत यानि संस्कृत में हमें वाक्या बनाना है आप एक्सरसाइस में दे तो इंग्लिस में लिखा है उसके बाजू में शेष्ट पुत्रह सक्ति कुमार नी प्लस वसर यानि जो संस्कृत है उसका हमें संस्कृत वाक्या बनाना है उसका वाक्या क्या होगा कि शेष्टी पुत्रह सक्ति कुमार नी वसर ती स्म दूसरा है कुप एका वीरल बूसना कुमारी दुरुसम उसका वाक्य क्या आएगा संस्कुत में कुप एका वीरल बूसना कुमारी द्रश्टा यह उसका एक वाक्य बनेगा यानि एक पूरी लाइट बनेगी आगे है तिसरा सेष्टी पुत्रह स्वग्रुह आनि स्वग्रुह आ प्लस नी उसका क्या आएगा कि सेष्टी पुत्रह स्वग्रुह आनि ध्वती ये सा वाक्या बनेगा च्वाथा है तत धन मिला उसका वाक्य क्या बनेगा तेन धन मिलती अथ्वा जो कौंस में है वो तेन धल प्राप्ते वा ये दो वाक्या हो सकते हैं पाँच्वा दन साक दृत तैल च आ प्लस नी उसका वाक्य क्या होगा दनेन साकम दृतम तैलम च आनियामी ये उसका वाक्या बनेगा हम आगे बढ़ते हैं आगे जो है वो क्या लिखा है कि आंगलं भासायाम उत्तरानी लिखता है आंगलं भासायाम यानि जो आपको आती है आपकी मात्रू भासा है आपको जो लेंग्वेज आती है उस लेंग्वेज में हमको आंसर लिखने है जो भी भासा हो लेकिन हम कौन से भाषा को इस्तिमाल करेंगे गुजराती, हिंदी, इंग्लीश और फीर limits ने का से चार लेंग्वेस का हम इस्तिमाल करेंगे और answer करよし कोई या छारों में से कोई भी एक बाषा का इस्तिमाल करते लिखेंगे यहाँ वह मैंने इंग्लीश में लिखह हैं आप कोई भी भासा का इस्तिमाल कर सकते हैं को कि फर्स पेस्ट उसका आंसर को करें दूसराêu question what was that thing command plan the taste an excellent goal उसका आंसर इंग्ली समें लिखा आपको जो भी लेंग्वेज आती है उसमें लिखना है ये त्रीसरा question सेम उसे इसे ही करना है ये च्वाथा question फिर पाजवा question फिर ये question नाइन आंगल अभ्य भासायां संक्षिप्ट वा टिपपनी लिखातब यानि आपको जιस लेंग्वेज में लिखना है वो लेंग्वेज में क्या लिखना है टिपपनी शकति कुमार्ज planning for test जो वो टेस्ट लेता है एक्सिलेंट गल इसकी planning कैसी है वो एक्सिलेंट गल वो test लेने का planning फिर वो excellent है उसका planning कि दो क्वेश्चन हुए कि फर्स्ट का अंसर आपको जिस लेंगविज में लिखना है वो लेंगविज में लिख सकते हैं फर्स्ट और ये सेकंड सेकंड का अंसर और ये तीसरे आप भी है वो एसे ही है अदोद अत्ता नाम वाक्य नाम अंगल भासायाम अनुवादम कुरूता ये भी एसे है आपको जो लेंग्वेज आती है इस लेंग्वेज में आप अंसर लिख सकते हैं यहाँ पे तदर्थम गुनवादी भारियाम अहम विंदे या मतिम या में इंग्वेज में आंसर लिखाए आपको जो लेंग्वेज आती है उस लेंग्वेज में आपको आंसर लिखना है फर्सका आंसर सेकंड थर्द वडरे फोर्थ यान फीब्थ यह answer आपको लिखने है यानि grocery and exercise आपको दोनों homework में लिखना है जब हम 21 स्टेस को टेस्ट लेंगे तब question answer आएंगे इस में से आपको answer लिखने है यानि आप तैयारी करते रहे हैं धन्यवाद